Thirty seven dollar per person की टिकट है, बहुत महंगी है भाई।
Eight dollar.
Five dollar. <laughs> भाई पुलिस ने रोक लिया, पुलिस ने।
ហាប្រាំមួយ ហាប្រាំមួយ សែសិប
और भाई साहब कितनी मस्त बात है ना, इंडिया से इंडियन गाड़ी को चला के हम कंबोडिया में अंकोर वाट टेम्पल में आ गए, जो कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट हिंदू टेम्पल है। ये जो अंकोर वाट टेम्पल है ना भाई, ट्वेल्थ सेंचुरी में बनाया गया था। ऑलमोस्ट नाइन हंड्रेड ईयर्स हो गए इस टेम्पल को बने हुए। हेलो जी हेलो, की हालचाल। एक और नया दिन, एक और नई जर्नी। आज है भैया नौ अप्रैल दो हज़ार चौबीस। मैं हूं अभी कंबोडिया के एक खूबसूरत शहर सियाम रीप में। एंड आप देख रहे हो भाई नमस्ते ऑस्ट्रेलिया road trip का एक और नया एपिसोड। इस ट्रिप पे हम निकले हुए भाई इंडिया से ऑस्ट्रेलिया अपनी scorpio-n को लेके एक सौ दस दिनों के लिए, जिसमें हम ग्यारह देश कवर करेंगे और पच्चीस हज़ार किलोमीटर गाड़ी को चला के पहुंचेंगे ऑस्ट्रेलिया में। तो बहुत ही एपिक वाली रोड ट्रिप है। जैसे लंदन ट्रिप को सपोर्ट दिखाया वैसे भैया लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब फटाफट से कर देना। लाइए जी लाइए, हा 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 हा, ठंडा ठंडा मैंगो शेक। बाकी आज के व्लॉग में भाई हम world famous Angkor Wat temple जाने वाले हैं, जो कि के भाई वर्ल्ड का लार्जेस्ट हिंदू टेम्पल भी है। तो वहाँ चलेंगे, पूरा उसका प्रोसेस बताऊंगा आपको क्या है, कितना दूर पड़ता है। सियाम रीप से ज़्यादा दूर नहीं है, पास ही है, बट स्टिल हम अपनी गाड़ी लेकर जा रहे हैं क्योंकि भैया इतनी लंबी ट्रिप पे निकले हैं तो अच्छे से गाड़ी लेकर ही, जैसे अपना नेपाल में पशुपतिनाथ टेम्पल गए थे, यहाँ पे भी अपना अंकोर वाट टेम्पल जाएंगे। तो चलो बैठते हैं भाई फटाफट। अंकोर वाट टेम्पल ना भाई आ, ये जो सियाम रीप का मेन सिटी सेंटर है या पब स्ट्रीट है, यहाँ से around seven point five kilometre है। आप अपना टुक टुक भी ले सकते हो, उनसे नेगोशिएट कर लेना, अच्छे रेट पे ले जाएगा। हमारी खुद की गाड़ी थी इसलिए जा रहे हैं, या आप स्कूटर रेंट पे ले लेना, स्कूटर रेंट पे लेके खुद से चले जाओ। तो दो तीन तरीके हैं, अपने हिसाब से चले जाना, बढ़िया अपना। जैसे आपको चाइना में मैंने शेंजन शहर दिखाया था ना कि कुछ साल पहले वो फिशिंग विलेज था और अब इतनी डेवलपमेंट हो गई कि ऊंची ऊंची बिल्डिंगें खड़ी हो गई। उसी तरह से भाई सियाम रीप भी ना कुछ साल पहले पूरा गाँव था और अब देख लो यहाँ इतनी बसावट हो चुकी है टूरिज्म की वजह से। स्पेशली ये जो अंकोर वाट टेम्पल है ना, यहाँ पे बहुत सारे लोग आते हैं और इंडिया से भी काफ़ी आते हैं, इसलिए यहाँ पे टूरिज्म सेक्टर ना बूम पे है और डेवलपमेंट भी काफ़ी हो रही है। तो इंटरनल रोड वगैरह देखोगे ना आप भाई, काफ़ी अच्छी खासी बनी हुई है। और सबसे मेन बात भाई, ट्रैफिक नहीं लगता यहाँ पे। जैसे बैंकॉक पटाया में ट्रैफिक बहुत था ना, यहाँ ट्रैफिक की समस्या नहीं है। हालांकि रोड्स हाईवेज इतने चौड़े और बड़े बड़े नहीं है, बट फिर भी ट्रैफिक नहीं लगता यहाँ पे। जो थाईलैंड बॉर्डर से सियाम रीप तक का हाईवे था वो भी मैंने आपको दिखाया था। मतलब हाईवे तो क्या नॉर्मल रोड ही था, सिंगल रोड थी, उसी में इधर से भी ट्रैफिक था उधर से भी ट्रैफिक था। तो प्रॉपर एक्सप्रेसवे हाईवेज नहीं बने हुए यहाँ पे, बट अच्छा है ओवरऑल देखा जाए ना।
भाई पुलिस ने रोक लिया, पुलिस ने। हेलो,
Ticket control.
हाँ हाँ ticket, oh Angkor Wat ticket, yes yes
Yeah. Yeah, Angkor Wat. ហាហាប្រាំមួយសែសិប Thank you.
done, thank you, okay bye bye. तो भाई ये पुलिस से ही थे यहाँ पर जिन्होंने रोका, बट टिकट चेक करते हैं। मुझे तो लगा भाई पुलिस ने रोक लिया, चालान वालान करेंगे, जबकि ना तो मैं ओवर स्पीडिंग कर रहा था और ना ओवरटेक किया था मैंने। बट यहाँ पे ओवरटेक अलाउड है क्योंकि आप देख रहे हो ना ये बीच में डॉटेड वाली लाइंस है, कंटिन्यूस लाइन नहीं है। अगर कंटिन्यूस होती है तो आप ओवरटेक नहीं कर सकते, मतलब दूसरी लेन में जाके। तो रूल तो कोई भी नहीं तोड़ा था, करते क्या मतलब वही है, अगर कोई ट्रैफिक पुलिस होती और चालान काटते तो थोड़ी बहसबाजी होती फालतू की, फिर यही बात होती। बट उन्होंने टिकट चेक करा। अच्छा हाँ, टिकट का सच बता दूँ भाई, थर्टी सेवन डॉलर पर पर्सन की टिकट है, बहुत महंगी है भाई। थर्टी सेवन डॉलर हो गए, मोटा मोटा तीन हज़ार रुपये के आसपास लगा लो। तो हमने दो लोगों की टिकट ली है, छः हज़ार रुपये पे करे है भाई। और इनकी वेबसाइट है एक, वहीं से ही हमने टिकट ले ली है, वरना टिकट लेने के लिए ना एक अलग कॉम्प्लेक्स बना हुआ है, वहाँ जाना पड़ता है तीन चार किलोमीटर। तो मैंने कहा ऑनलाइन ले लेते हैं, रेट जब सेम ही है। तो आप वो क्लिप देख लो जो मैंने होटल में ली थी, जहाँ से मैंने अपना बुकिंग करी है। तो ये वेबसाइट है भाई अंकोर एंटरप्राइजेस करके, यहाँ पे दो टिकट्स है, अंकोर वर्ल्ड हेरिटेज और कोहकर टेम्पल। तो हमने ये वाला लिया है। इस पर आप क्लिक करोगे, अपना डेट वेट सेलेक्ट करो, जैसे हम नौ तारीख को जा रहे हैं। यहाँ फ़ोटो अपलोड करनी पड़ेगी, जेंडर, एज और अपना नेशनैलिटी, वही उसके बाद फिर सीधा फीस भर दो भाई। पर पर्सन थर्टी सेवन डॉलर की फीस भरी है हमने। बस फिर टिकट लेने के बाद भाई आपको एक पी डी एफ मिल जाएगी, उस पी डी एफ को अपने फ़ोन में डाल लो। वही फ़ोन वाली पी डी एफ मैंने इन भाई साहब को दिखाई थी ट्रैफिक में जो रोका जिन्होंने, और एक नंबर था उस पर, इन्होंने नंबर डाला अपनी उसमें और भेज दिया। तो मतलब कि ये जितना भी आप एरिया देख रहे हो ना भाई, ये सारा का सारा अंकोर वाट के ही अंदर आता है। एक्चुअल में अंकोर वाट ना सिटी का नाम है, और ये टेम्पल जो हम जा रहे हैं ना उसका नाम भी अंकोर वाट टेम्पल है। तो सिटी तो बहुत बड़ी थी भाई ये, और ये जो टेम्पल है ये भी वर्ल्ड का लार्जेस्ट हिंदू टेम्पल बोला जाता है। कुछ कुछ जगह पे भाई पशुपतिनाथ टेम्पल को बोलते हैं लार्जेस्ट, कुछ कुछ वेबसाइट्स बोल रही है ये है, तो मुझे थोड़ा कंफ्यूजन सा हो गया। मैंने कहा इसलिए आप लोगों से पूछ लिया जाए, थोड़ा क्लैरिफिकेशन होना जिसको एग्जैक्ट लैंड एरिया वाइज, क्योंकि ये तो चार सौ हेक्टेयर चार सौ एकड़ में बना हुआ है। पशुपतिनाथ टेम्पल कितने एकड़ में है वो मुझे याद नहीं है, तो एक बार बता देना कमेंट सेक्शन में कौन सा लार्जेस्ट है, ये या पशुपतिनाथ टेम्पल। बाकी ये जो रास्ता है ना पूरा भाई ऐसे जंगल टाइप का है, तो ऐसा मुझे लग रहा है कि ये पूरा एरिया ना फॉरेस्ट वालों के अंडर आता है, और जिन्होंने हमें रुकवाया था वो भी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से ही थे, तो इसलिए वो टिकट चेक कर रहे थे। बट सबकी तो नहीं कर रहे थे भाई, मतलब वो हाथ दे रहे थे एक दो एक दो ऐसे कर करके। अब पता नहीं हमारा हम मैंने रोक लिया इसलिए उन्होंने बस चेक करी, क्योंकि हमारे आगे दो गाड़ियाँ जा रही थी वो तो एम ही निकल गई, उन्होंने तो नहीं रोका था।
तो ये देखो भाई टुक टुक वगैरह सब कुछ यहाँ तक आते हैं पूरा आपको। और गूगल मैप के अकॉर्डिंग चार सौ मीटर रह गया, यानी एक मिनट का। तो पार्किंग ढूंढनी है, पार्किंग कहाँ पर है इनकी ऑफिशियल वाली पार्किंग में गाड़ी खड़ी करके फिर निकलेंगे आगे। भीड़ तो भाई काफ़ी हो रही है, और अच्छी बात यह है कि आज ना थोड़ा मौसम सही है, वरना पिछले तीन दिन से तो इतनी कंदी वाली गर्मी पड़ रही थी भाई, और आज थोड़ी धूप कम है। और हम आए हैं शाम के टाइम पे, क्योंकि दो ऑप्शन है आपके पास, या तो आप सनराइज़ के टाइम पे आ जाओ या सनसेट के टाइम पे। तो हम सनसेट के टाइम पे आए हैं, अभी साढ़े तीन बजे है फ़िलहाल, तो मतलब पाँच साढ़े पाँच छः बजे जो है वो सनसेट हो जाएगा, तो हमको टेंपल के अंदर ही होंगे उस टाइम तक, तो बढ़िया हो जाएगा भाई। जहाँ तक मुझे लग रहा है भाई ये सामने वाली जो ग्राउंड सा बना हुआ है यही पार्किंग है, और यहाँ दुकानें दुकानें भी काफ़ी बनी हुई है। चलते अभी तो गूगल मैप जहाँ तक ले जा रहा है, क्योंकि टेंपल के जितना पास पार्किंग करेंगे उतना कम चलना पड़ेगा, क्योंकि एक्चुअल में ये टेंपल ही इतना बड़ा है भाई कि अंदर चलते चलते आपकी बैंड बज जाएगी, तो टेंपल के बाहर जितना कम चलना पड़े बढ़िया है भाई। ये एरिया है, शायद यहाँ से एंट्री होती है टेंपल की, और ये सामने पार्किंग है। पहले रुको पूछ लेते हैं किसी से, फालतू में लगा के कहीं पैसे भर दे और फिर जा ही ना पाए। Hello, excuse me, Angkor Wat temple
Yeah, you can go to park and then you can walk.
parking? Oh this this is the way right?
Yeah, yeah.
Okay okay, thank you. भैया भाई उम्मीद नहीं करी थी कि इंग्लिश आती होगी, पर कंबोडिया में अभी तक जितने लोग मिले ना भाई उनको इंग्लिश आती है। थाईलैंड में इतने लोगों को नहीं आती जितनी आती है। थाईलैंड में भी बोल लेते हैं इंग्लिश, वहाँ तो खैर इंडियंस ही इतने मिल जाएंगे आपको, इंग्लिश की ज़रूरत ही नहीं पड़ती भाई, hindi बोलते हैं सब। तो थाईलैंड तो मिनी इंडिया घोषित कर देना चाहिए, अब इतनी पॉपुलेशन इंडियंस की बढ़ गई है वहाँ। जो रेस्टोरेंट, जो होटल, जो क्लब श्लब सब भाई इंडियंस के है, स्टाफ भी सारा इंडियन। कंबोडिया में इंडियंस नहीं दिख रहे इतने, मतलब रेस्टोरेंट ओनर्स तो है यहाँ पे काफ़ी इंडियन, लेकिन टूरिस्ट अभी नहीं दिख रहे मुझे। शायद से ना डायरेक्ट फ्लाइट बंद है इंडिया से यहाँ की, तो बहुत महंगी फ़्लाइट मिल रही है। चलो आंटी जी, यहाँ रुकी गई आंटी तो बताओ। चलो जी चलो, ये रहा भाई, ये पूरा पार्किंग का ही एरिया है, खड़ी कर देते हैं जहाँ भी मिलेगी जगह अपने को। ऑब्वियसली पेड ही होएगी पार्किंग, फ्री तो नहीं होगी यहाँ। भाई यहाँ पे ना कोई भी टिकट चेकर तो है नहीं, तो जहाँ तक मुझे लग रहा है पार्किंग फ्री होएगी तो बढ़िया है। जैसे पशुपतिनाथ टेम्पल के बाहर भी फ्री थी ना पार्किंग, बस लगा के अपना चले जाओ मंदिर में। वैसे तो मैंने सोचा था कि एक भाई हैट खरीद लूँगा, यहाँ पे धूप होएगी ना, बट धूप है नहीं इतनी तेज़, तो अपना काम चल जाएगा, बस खाली चश्मा पहन लेते हैं। लो हैट का नाम लिया, आंटी जी आई गई hat. How much?
Five dollar.
Five dollar?
Five dollar.
No, expensive, expensive. How much last?
Five dollar.
It's expensive.
Okay.
Two for five dollar. Two, two five dollar two. Okay, good good.
One five dollar.
No, two five dollar.
Two eight dollar.
Five dollar. <laughs> Deal लेकर तो फाइव में ही जाऊंगा <laughs> भाई। चार सौ रुपये होते हैं फाइव डॉलर, दो सौ रुपये की से ज़्यादा की थोड़ी है ये। हम्म हाँ फाइव डॉलर, ओके दो भाई फाइव dollar.
តែឲ្យថ្លៃ គេ គេគេទៅ five dollar.
चलो भाई दोनों को एक सोहन एक मैं, कैप लेके मंडराएंगे अब। ये क्या मफलर?
Two five dollar.
हाँ no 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 this this no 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 no.
Ừ. Ừ.
<laughs> <laughs> ये नहीं चाहिए, बस हैट बहुत है। Inside tuk tuk how much?
Yeah, go over there. One dollar altogether.
One dollar. हाँ ये तो कह रहे भाई टुक टुक में चलो।
Tuk tuk one dollar.
How how far is it?
Maybe you want to go to like Bayon and Ta Prohm.
No Angkor Wat.
Yeah, Angkor Wat. We, we go that way.
अच्छा तो ये ना भाई पूरे कॉम्प्लेक्स के अंदर इतनी सारी चीज़ें हैं।
That is it.
One dollar for this.
Yes.
तो ये भाई ये सीधा टेम्पल तक ही छोड़ देंगे, टुक टुक में पैदल नहीं चलना पड़ेगा बाहर। और ये बेयोन, यहाँ भी बहुत लोग जाते हैं।
Yeah, Bayon.
How much for both?
For two days, we we check you uh monthly. Two days is uh go and back.
हाँ हाँ Eight dollar.
Only eight dollar. Yeah, because uh Bayon is a uh, five kilometer from here.
हाँ oh okay, let's go to Angkor Wat first.
Yeah, yeah.
One dollar right?
So how about this?
This no not this, it no it will go, it will get dark, so that's why only Angkor Wat.
Because it's good place also. Okay.
Okay.
Yeah. How about how about Tomb Raider?
अरे aunty ji हाँ no no only Angkor Wat.
That is Tomb Raider. Okay.
Okay one dollar. What is this?
Masa five dollar.
No massage. <laughs> He he do good massage.
Oh,
<laughs> Yes.
वो सोच रही है कि
You want to be uh, like that?
हाँ no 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 let no <laughs> है ओ नो रोप।
Cambodia wedding photo.
तो ये सही है भाई, कॉम्प्लेक्स के अंदर ना बहुत सारे टेम्पल्स है। अगर आप सुबह सुबह आते हो तो आपके पास पूरा दिन होगा घूमने का। हमें तो मेन अंकोर वाट ही जाना था, तो वन डॉलर में कर लिया, एट्टी फाइव रुपीज़। यहाँ ज़्यादातर डॉलर में ही चलता है, जबकि कंबोडिया की अपनी करेंसी है भाई कंबोडियन रियाल करके, बट वो कोई भी नहीं मांगता, यहाँ पे सब डॉलर डॉलर करते हैं। तो चलो सही है, देखते हैं कितना दूर है यहाँ पार्किंग से। अरे हाँ लोकेशन भेज दो गाड़ी की, सच भाई लोकेशन भेज देनी चाहिए वरना हमें याद नहीं रहता।
កម្ពុជាអរគុណ
okay है, thank you thank you. चलो जी डन, लोकेशन सेंड कर दी सोहन को मैंने। अब आते वक्त लोकेशन लगा के आ जाएंगे। पर्स रख लिया था ना मेरा? Let's go Praji, let's go.
गाड़ी लॉक करी थी।
ना हो गई होगी मैं मेरे हिसाब से तो कर दी थी पक्का, देख लो।
हाँ हो गई, हो गई हो गई। हाँ लाइट दिखी थी अभी। अरे हो गई हो।
ओए हो जा हो जा लोग हो जा। तो ये देखो भाई इस तरह का ये पूरा रास्ता है। अब हमें अगर ये टुक टुक ना लेते तो पार्किंग से पैदल जाना पड़ता। वो कितने किलोमीटर का है वो देखना पड़ेगा, ज़्यादा नहीं होगा, मैक्स टू मैक्स आठ सौ नौ सौ मीटर ही होगा इतना, पर ठीक है ये भी बच जाएंगे ना, तो वही एनर्जी हम अंदर टेम्पल को एक्सप्लोर करने में लगा सकते हैं। बहुत बड़ा टेम्पल है क्योंकि पहुंच भी गए भाई, ये तो चार सौ पाँच सौ मीटर भी नहीं था, अस्सी रुपये में ले लगा this only.
A little bit.
Okay okay दो भाई दो, एक डॉलर दे दो भाई साहब को, इतना तो क्या ही है भाई, चल के ही आ जाते हैं हम तीन सौ चार सौ मीटर.
बहुत ज्यादा energy बचा दी आपने।
Okay thank you thank you. <laughs> मुझे लगा दूर होगा। नो फोटो नो फोटो। तो भाई वो देख रहे हो आप सामने, वो है पूरा अंकोर वाट टेम्पल। अभी हमें यहाँ से जो है रास्ते से चलते हुए जाना है। ये जो अंकोर वाट टेम्पल है ना भाई, ट्वेल्थ सेंचुरी में बनाया गया था। उस टाइम के जो राजा थे ना सूर्यवर्मा टू, उनके द्वारा। तो अराउंड आज लगा लो दो हज़ार चौबीस चल रहा है, तो ऑलमोस्ट नाइन हंड्रेड ईयर्स हो गए इस टेम्पल को बने हुए। इसके अलावा भाई जो कंबोडिया की ऑफिशियल लैंग्वेज है ना उसको कहते हैं खमेर। तो खमेर लैंग्वेज में अंकोर वाट का मतलब होता है सिटी ऑफ टेम्पल्स। तो इंडिया में भी एक सिटी है जिसका नाम है सिटी ऑफ टेम्पल्स, कौन सी है वो ज़रा कमेंट सेक्शन में बताना। बट खमेर लैंग्वेज में इसको अंकोर वाट को सिटी ऑफ टेम्पल्स बोला करते हैं। बाकी ये टेम्पल भाई लॉर्ड विष्णु जी को डेडिकेटेड है, बट लेट ट्वेल्थ सेंचुरी में इसको बुद्धिस्ट टेम्पल में कन्वर्ट कर दिया गया। ऐसा क्यों, मैं अंदर जाके दिखाऊंगा, क्योंकि यहाँ पे विष्णु जी लक्ष्मी जी के आइडल्स है और साथ में शिवलिंग भी है, लेकिन शिवलिंग को तोड़ के उसके ऊपर बुद्धा स्टैचू रखा गया है, तो वो अंदर सब दिखाऊंगा भाई। तो कुछ लोग इसे हिंदू टेम्पल बोलते हैं, कुछ लोग इसे बुद्धिस्ट टेम्पल बोलते हैं, सबका अलग अलग है, बट हमें तो पता है भाई ये हिंदू टेम्पल था पहले और अभी भी हमारे अकॉर्डिंग तो हिंदू टेम्पल ही है। एक्चुअल में ये एक्टिव हिंदू टेम्पल नहीं है, मतलब यहाँ पर अभी कोई पूजा वगैरह नहीं होती, तो ये एक तरह से बस इसको एज अ साइट बनाया गया है टूरिस्ट के घूमने के लिए, मतलब घूमने के आप विजिट करने के लिए। इसके अलावा भाई मैंने बताया आपको कि चार सौ एकड़ में फैला हुआ टेम्पल है ये, जिसको बनाने के लिए थर्टी ईयर्स, जी हाँ भाई तीस साल लग गए थे। सोच लो कितना बड़ा साइज़ होगा। तो ये देखो भाई पूरा का पूरा ये कॉम्प्लेक्स है। एक रास्ता ये है जो इन्होंने बंद कर रखा है जाने के लिए, दूसरा रास्ता ये है और एक रास्ता है जस्ट इसी के बैक साइड में। तो आप देखोगे ना ये पूरा कॉम्प्लेक्स, अगर मैं ऊपर से एरियल शॉट्स डाल दूंगा अगर मुझे मिल जाएंगे तो, ये पूरा का पूरा टेम्पल ना भाई सराउंडेड है खाई से। जी हाँ भाई गहरी खाई है इसके पूरे चारों तरफ, और उस खाई को भरा गया है पानी से, काफ़ी गहरा है भाई मतलब ये। और एंट्री करने के लिए दो रास्ते या दो ब्रिजेस जाते हैं, एक है वेस्ट साइड वाला और एक है ईस्ट साइड वाला। तो ये जो आप ब्रिज देख रहे हो ना या फिर अपना रास्ता देख रहे हो, ये प्रॉपर भाई सॉलिड कंक्रीट का ब्रिज है जो उस टाइम का बना हुआ है। बट आप इधर देखोगे ना ये वाला, ये बाद में बनाया गया भाई, ये फ्लोटिंग ब्रिज है, मतलब as as a alternative use के लिए। बट इसको नहीं, हम भाई ओरिजिनल वाला जो है ना वो यूज़ करेंगे। और ये नहीं मुझे पता ये ईस्ट साइड है या वेस्ट साइड है, ऐसा ही सेम ब्रिज उधर भी है इस टेम्पल के जस्ट पीछे। और ये वो भाई खाई है पूरा जहाँ पे पानी मैंने आपको बताया ना गहरा काफ़ी है, देख रहे हो। तो ये इसलिए बनाया गया था कि कभी कुछ भी यहाँ पे अटैक वगैरह हो तो रोका जा सके आर्मी को अंदर आने से, क्योंकि अगर चारों तरफ से रास्ता खुला है ना तो भाई हर तरफ से अटैक हो सकता है। लेकिन इन्होंने इन्होंने क्या करा, चारों तरफ से खाई बना दी और सिर्फ दो ही रास्ते रखे, तो उन दो रास्तों में से ना आर्मी को रोकना थोड़ा ईजी हो जाता है एज़ कम्पेयर टू चार रास्तों में से रोकना।
बाकी ये देखो लड़की लड़के सारे ना ऐसे ट्रेडिशनल ड्रेसेस पहन के भी फ़ोटोशूट वगैरह करवाते हैं, आप भी ले सकते हो। हमसे पूछ रहे थे वो अपने टुक टुक वाले भाई साहब, बट हमने मना कर दिया था। एंड साथ ही साथ भाई फोटोग्राफर जितने घूम रहे हैं यहाँ पे, वन डॉलर टू डॉलर में फ़ोटो खिंचवा लो, तो मतलब प्रॉपर टूरिस्ट अट्रैक्शन है ये, हर चीज़ें यहाँ पे मिलेगी। अंदर बड़ा है एरिया, तो हमने पानी की बोतल एक लेकर आए हैं वैसे तो, और वो गर्म हो चुकी होगी मुझे पता है। बाकी ये देख लो भाई एंट्री है यहाँ से। अभी तक मुझे नहीं पता चला भाई ये ईस्ट गेट है या वेस्ट गेट है, खैर उस चीज़ से इतना फ़र्क भी नहीं पड़ेगा क्योंकि सेम ही है दिखने में। शायद से जहाँ तक मुझे लग रहा है एंट्री हमारी जो है वो अपना वेस्ट गेट से हो रही है, बाकी कह नहीं सकते। तो यहाँ पे देखो भाई टिकट चेकिंग हो रही है, तो अपना फ़ोन में वही टिकट दिखानी पड़ेगी। तो यहाँ टिकट तो चेक हुई भाई, तो दूसरे वाले भाई कहते हैं इंडिया से है ये, मतलब इंग्लिश में बोलते हैं, तो कहते हैं this is the biggest Hindu temple, you need a guide. मैंने कहा नहीं गाइड नहीं चाहिए। और वहाँ ना बोर्ड लग रहा है भाई ड्रोन अलाउड नहीं है, ये ट्राईपोड वाला कैमरा अलाउड नहीं है, इस तरह के। बट मेरे हाथ में तो ट्राईपोड था, उन्होंने कुछ बोला ही नहीं। अब बोला नहीं तो फिर हम तो यूज़ करेंगे। तो ये देखो वो कंक्रीट वाला ये पूरा का पूरा ब्रिज है भाई, जो पुराने ज़माने का बना हुआ है, नौ सौ साल पुराना भाई। सोचो ये कितने बड़े बड़े पत्थर का ला ला के यूज़ करके भाई ये बनाया गया था उस टाइम पे, नौ सौ साल पहले, जब टेक्नोलॉजी वगैरह क्रेन्स वगैरह कुछ नहीं होती थी। ऐसी इजिप्ट के पिरामिड है भाई, मतलब कितने हज़ार साल पहले बने थे और आज तक मिस्ट्री है कि वो बनाए कैसे गए होंगे। कुछ लोग कहते हैं एलियंस ने बनाए थे भाई, क्योंकि ऑब्वियसली भाई आज के ज़माने में इतने भारी पत्थर उठाना हमारी मशीनरीज के लिए इतना मुश्किल है, तो उस ज़माने में तो टेक्नोलॉजी थी नहीं भाई कुछ भी, सोचो कैसे बनाया गया होगा। तो जब मैं गया था ना इजिप्ट, बहुत मज़ा आया था पिरामिड देख के। एंड वैसी कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें आज हमें इस टेम्पल में भी देखने को मिलेगी जो नौ सौ साल पुराना है। ये जो आप वॉल्स देख रहे हो ना भाई टेम्पल के पूरे आसपास में, ये तीन पॉइंट पाँच किलोमीटर लंबी वॉल्स है जो प्रोटेक्ट करती है इस पूरे के पूरे कॉम्प्लेक्स या टेम्पल को। अच्छा बाकी ये जो अंकोर वाट टेम्पल है ना भाई, हिंदुज्म में डेथ से रिलेटेड है, यानी मौत से रिलेटेड है, क्योंकि ये जो अंकोर वाट की ओरिएंटेशन है ना वो वेस्ट की तरफ है, और वेस्ट डायरेक्शन को ना हिंदू कल्चर में भाई डेथ से एसोसिएट किया जाता है। तो काफ़ी सारे स्कॉलर्स और आर्कियोलॉजिस्ट का ऐसा मानना है कि जो किंग थे ना जिन्होंने बनवाया था, वो उस टाइम पर इस टेम्पल को as a funeral area use करते थे, मतलब डेथ के बाद जो प्रोसीजर होते हैं उनके लिए।
तो ये जो मेरे आप पीछे देख रहे हो भाई, ये एंट्री गेट है यहाँ का मेन। जब हम ब्रिज क्रॉस करके आते हैं तो यहाँ से एंट्री होती है। एक्चुअल में एक ये लोता एंट्री गेट नहीं है, उधर की तरफ आप देखोगे वो भी एंट्री गेट है, फिर एक उधर की तरफ भी एंट्री गेट है, एंड ऐसे ही इस तरफ देखोगे तो ये रहा एक एंट्री गेट और आगे भी एंट्री गेट है। तो बट मेन ये जो सेंटर वाला गेट है ना वो ये वाला है। और सीढ़ियाँ भी देखो भाई, इन्होंने ना बाद में बनाई है लकड़ी की, लेकिन जो ओरिजिनल सीढ़ी थी ना वो इसके पीछे है। और अभी तो अंदर जाके मैं आपको एक ऐसी सीढ़ियाँ दिखाऊंगा जो भाई दिखने में इतनी खतरनाक सी लगती है, क्या बताऊं बस। तो ये वाली सीढ़ियाँ तो चढ़ने के लिए सही है भाई, लकड़ी की ऐसे। हाँ फाइनली भाई अंदर जाएंगे। हालत ख़राब हो गई बाहर तो देख लो, पाँच मिनट में पसीने पसीने हो गए बुरी तरह। और ना इस टेंपल में आपको मतलब ऐसी कुछ सुंदरता नहीं दिखेगी कि रिस्टोर करके कुछ यूनिक बना दिया हो। जैसा ये स्ट्रक्चर था ना पहले ही वैसा ही है भाई। कहीं पे काई जम रही है, कहीं कहीं देखो काले हो रखे हैं पिलर, तो पूरा इसको ओरिजिनली ही वैसा का वैसा रखा गया है। ये देख लो भाई, इस तरह के पूरा डिस्ट्रॉयड है ये। पर ये आप देखोगे ना भाई, कार्विंग वगैरह कितनी डिटेल में और कितनी गहरी कर रखी है ये पूरे भाई। आपको जूम करके दिखाता हूँ, ये देखो इस तरह के मूर्तियाँ बनाई गई है वो करके, कार्विंग करके। सेम टू सेम भाई पूरा इधर की तरफ भी, यहाँ भी देखोगे ना ये ऊपर से नीचे पूरे के पूरे कार्विंग करी गई है अंदर ही। आजकल तो भाई सी एन सी मशीन्स आ गई है, किसी भी चीज़ में चाहे पत्थर हो टाइल हो आप कार्विंग कर सकते हो बड़ी ईजिली, बस अपना कंप्यूटर में फ़ोटो डालो और कार्व हो जाएगा। बट उस टाइम पे नौ सौ साल पहले ये सब कुछ काम भाई हाथ से किया गया था। सोचो जो कारीगर या आर्टिस्ट होते थे वो करते थे, यहाँ पे कोई मशीनरी नहीं थी। बताओ इंडिया में भी बहुत सारे टेम्पल्स है पुराने पुराने जहाँ पे इस तरह से किया जाता हो, बट हमारे हिंदू धर्म में भाई बहुत अच्छी चीज़ लगती है मुझे इस तरह के जब टेम्पल्स बन, बने हुए दिखते हैं ना पुराने पुराने। ये देखो भाई बुद्धा जी का स्टैचू है, जहाँ तक मुझे लग रहा है, गलत हूँ तो माफ़ी भैया, बट है एक्चुअल में बुद्धा जी का ये। और ये भी पूरे रास्ते देख रहे हो ना आप जा रहे हो, और वहाँ पे भी मूर्तियाँ लगी हुई है ये रही। बट अभी तक हम मेन टेम्पल में एंटर किए नहीं है भाई, ये तो अभी गेट है जहाँ से हमने अंदर आए थे। यहाँ भी देखो पूरे वो कार्विंग की हुई है।
एंड यहाँ देख लो भाई, अब आप ये है सामने की तरफ, अरे दिख नहीं रहा होगा ना, अब दिखेगा। ये देखो भाई, ये है जी मेन टेम्पल। तो अब जाके हम जो है वो टेम्पल वाले एरिया में एंटर हुए हैं। काइंड ऑफ जैसे ताजमहल का भी गेट पे एंटर करो आपको फिर दूर से ताजमहल दिखता है ना, उसी तरह से ही है भाई। वो सामने टेम्पल है, वहाँ तक चल के जाना है अभी। एंड कितना बड़ा कॉम्प्लेक्स है भाई, ये देख लो पूरा, ओए होए होए, बहुत ही बड़ा भाई, बहुत ही बड़ा। ये सारे गेट्स है, काफ़ी चीज़ें है भाई जो ना डिस्ट्रॉय हो चुकी है। तो देखो ये रूम्स बचे हुए हैं, यहाँ पे भी शायद से हो सकता है पिलर्स हो या स्टैचूज़ बना रखे हो उस टाइम पे। और अभी ये वाला गेट जहाँ से हम आए हैं, यहाँ पे भी देखो सपोर्ट देने के लिए ना वुडन फ्रेम बांध दिया पूरा भाई, ताकि स्ट्रक्चर्स को मजबूती मिल जाए अच्छे से प्रॉपर। बाकी ये देखो यहाँ पर भी कुछ स्ट्रक्चर हुआ करता था इस तरह से, उधर भी जैसे यहाँ वाला आप देख सकते हो थोड़ा बहुत बना हुआ है, उधर का तो बिल्कुल टूट गया ना, लेकिन यहाँ में बना ये रहा। तो ऐसे ही उस साइड पर भी था। अब ये शायद से हाथ लग रहा है मुझे, या फिर वो है सांप, पाँच सांप, पाँच या छः, पता नहीं। यहाँ पे ज़्यादा ना इन्फॉर्मेशन भी लिखी नहीं हुई, आप गाइड ले सकते हो, गाइड समझा देगा काफ़ी चीज़ें, बट विदाउट गाइड ज़्यादा नहीं मिलेगा। मुझे तो लग रहा है सांप वही है ये, बाकी आप बताना। एंड बिल्डिंग भी ना सारी की सारी भाई बिल्कुल काली हुई पड़ी है, ये देखो नौ सौ साल हो गए, तो आप इमेजिन कर ही सकते हो भाई ऑब्वियसली। तो चलो भाई अब सीधा टेम्पल की तरफ चलते हैं। यहाँ पे तो बहुत देर हो गई, बट फोटोग्राफर्स वगैरह यहाँ पे भी काफ़ी है भाई, देख रहे हो इधर मेरे साइड में खड़े हैं, वो रहे सामने, बहुत सारे लोग हैं यहाँ पे। तो जी ये मेरे पीछे आ चुका है फाइनली जो मेन टेम्पल है उसकी एंट्रेंस। अभी तक हम इसके आसपास के कंपाउंड में ही घूम रहे थे, देख सकते हो आप कितना वो वहाँ से आए थे और ये कवर करते हुए अब यहाँ जाके चढ़े हैं। अब इसके अंदर जाके वो पीछे आपको दिख रहे हैं तीन, वो मेन टेम्पल है। चलने में वैसे इतनी दिक्कत नहीं है, बट गर्मी बहुत है, धूप नहीं है बट ह्यूमिडिटी हो रखी है भाई।
चलो जी चलो अंदर चलते हैं, क्योंकि लगभग चालीस पैंतालीस मिनट में जो है वो अपना सनसेट भी होने वाला है। तो सनसेट हमें इसी एरिया से अच्छा दिखेगा, क्योंकि ये देख सकते हो आप सूरज जस्ट ऊपर है, तो यहीं से ही ड्रॉप होगा, तो क्या व्यू आएगा भाई, ऑरेंज ऑरेंज, मज़ा आएगा। तो एग्जिट भी हम इसी एरिया गेट से लेंगे। वैसे जनरली लोग क्या करते हैं, इस गेट से एंट्री और पीछे वाले गेट से एग्जिट, बट वहाँ से फिर सनसेट इतना अच्छा दिखे ना दिखे पता नहीं, कोशिश करेंगे जहाँ से अच्छा दिखे वहाँ जाने की। गाड़ी भी सच हमारी उधर की तरफ खड़ी है, तो उधर से ही जाना पड़ेगा भाई। ये देखो जी, ओए होए होए, ऊपर भी ऐसे ही, क्या बात है। ये सारी लकड़ी की सीढ़ियाँ बाद में बनाई गई है, ओरिजिनल नहीं है उस टाइम की। उस टाइम पे तो कंक्रीट की ही सॉलिड अपना सीढ़ियाँ बनी हुई थी, जो काफ़ी डिस्ट्रॉय भी हो गई और कुछ ज़्यादा ही ना ऐसे एंगल में थी, आपको दिख पाए अगर पता नहीं, इसके नीचे दिख रही होगी ओरिजिनल। तो उस पर चढ़ना बहुत मुश्किल था, स्पेशली टूरिस्ट हर एज के आते हैं भाई, उनके लिए वैसे ही नहीं चढ़ा जाएगा। ये देखो इस तरह का अंदर कॉम्प्लेक्स बना हुआ है, ये पूरा का पूरा भाई एरिया, ओए होए भाई साहब। एंड लिटरली भाई कार्विंग तो हर जगह जहाँ नज़र जाएगी ना आपकी वहाँ यूज़ करी हुई है।
अब यहाँ देख लो आप भाई कितना यहाँ पे बुद्धा जी के स्टैचूज़ है, मतलब वहाँ लाइन से शुरू होते हुए ये पूरी की पूरी लाइन भाई बुद्धा जी के ही है स्टैचू सारे के सारे यहाँ। ये वाली सीढ़ियाँ देखो भाई, ये तो पूरी की पूरी डिस्ट्रॉय हो रखी है, तो इन्होंने नई बनाई है सारी की सारी, वरना नीचे वाली जो सीढ़ी है उसमें से तो चढ़ना नामुमकिन सही है भाई, क्योंकि उसमें प्लेटफॉर्म ही नहीं बचा, टूट टूट के डिस्ट्रॉय हो गई सारी की सारी भाई। ये देखो वैसे इस तरह की सीढ़ियाँ थी यहाँ पे जो थी ना, तो दिख रही है आपको कितनी पतली पतली सी है, पर टूटने की वजह से ज़्यादा दिक्कत है। चलो भाई ऊपर इन्होंने नेट सा भी लगा रखा है, कबूतर वगैरह ना आए शायद इसलिए, नहीं कबूतर भी, और ऊपर से जो पत्थर टूट टूट के ना गिरे ना किसी पे, अगर गिरे भी तो यहीं रुक जाइए। देखो ये दिख रहे हैं आपको पत्थर गिरे पड़े हैं, ये सारे ऊपर से गिरे हैं टूट के। यहाँ भी जो भी स्टैचूज थे, मूर्ति थी, वो सब टूट चुकी है यहाँ। और ऐसा कहा जाता है भाई, मैं श्योर नहीं हूँ इस चीज़ को, कि ये जो आप नीचे का स्ट्रक्चर देख रहे हो ना, ये एक्चुअल में शिवलिंग हुआ करता था। फिर शिवलिंग को तोड़ के इसी स्ट्रक्चर के ऊपर जो है वो बुद्धा जी के अपने स्टैचूज लगाए गए। अब ये कितनी सच्चाई है इस बात में ये मैं श्योर नहीं हूँ, बट जो बातें सुनी हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। एंड ये देखो भाई, ये रहा टेम्पल ऊपर। अभी इन्होंने ये रास्ता बंद कर दिया क्या यार? शायद से इस साइड से बंद है, क्योंकि देखो ना ये स्टेप्स ना बहुत ज़्यादा ऐसे स्टीप है, मतलब यूँ है भाई ये खड़ी सीढ़ी है और स्टेप भी बहुत पतले पतले हैं, तो चढ़ने में मुश्किल होती है। एक मंदिर यहाँ बना हुआ है, मेन तो ये है, तीन आपको दिख रहे हैं ना ये। एंड यहाँ भी देख सकते हो आप भाई, दीवारों पे पूरी कार्विंग करी गई है। एक्चुअल में ये जो कार्विंग है ना, कुछ कुछ जगह पे पूरी रामायण को मतलब दिखाया गया है, कुछ कुछ जगह पे पूरी महाभारत कैसे हुई थी, युद्ध हुआ था कुरुक्षेत्र का, उसको दिखाया गया है कार्विंग के थ्रू। तो अलग अलग चीज़ें हैं दीवारों पर ना यहाँ पे। ये पत्थर देख लो भाई कितने ह्यूज, मतलब कैसे उठाया जाता था भाई, हिल भी ना रही है तो यहाँ, और इनको यूज़ करके बनाया गया था। और थोड़ा रिस्टोरेशन का काम चल रहा है इधर भी।
तो ये एक लौता गेट भाई इन्होंने स्टार्ट कर रखा है, जहाँ पे इन्होंने ना अपनी अपनी अलग से सीढ़ियाँ बना रखी है, क्योंकि पीछे वाली सीढ़ियों पर चढ़ना नामुमकिन है इस टाइम पे, मतलब नामुमकिन तो क्या बहुत मुश्किल है। तो इसलिए इन्होंने अलग से ही दो सीढ़ियाँ बना दी, एक चढ़ने वालों के लिए, एक उतरने वालों के लिए। बाकी ऊपर तक जाने की जितनी भी सीढ़ियाँ थी ना वो सब बंद कर दी गई है। और यहाँ का भी विजिटिंग our जो है वो सुबह साढ़े छः बजे छः चालीस से लेके शाम को पाँच बजे तक ही है। तो चलो जल्दी जल्दी हो जाते ऊपर, क्योंकि बंद होने वाला है ये टाइम। ये ऊपर जाने का टाइम है पाँच बजे, वैसे नीचे का नहीं। तो भाई ऊपर तो एंट्री नहीं मिल पाई, इन मोहतरमा ने मना कर दिया। सिर्फ पंद्रह मिनट लेट थे हम, मतलब जब यहाँ पहुँचे सवा पाँच हो चुके थे। ये देखो पाँच बज के सत्रह मिनट, और पाँच बजे जबकि ये बंद हो जाता है ऊपर। ठीक है चलो कोई नहीं, ऊपर नहीं जा पाए बट मेन कॉम्प्लेक्स तो घूम ही लिए और सनसेट देखते हैं अब चल के ज़रा। बट आप आओगे तो भाई ऊपर तक चले जाना, अंदर का ये जो एरिया है वो लॉबी पूरा आप देख सकते हो अंदर से। तो सोहन एक बार फिर से रिक्वेस्ट करने जा रहा है, क्या पता जाने दे please, for ten minutes, ten minutes. Okay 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 okay, no problem, thank you. नहीं भाई टाइम के पूरे पक्के है ये, मना कर दिया साफ साफ कि नहीं जा सकते। ठीक है कोई बात नहीं भाई। हाँ दोपहर भरी दोपहर में तो आना वैसे ही पॉसिबल नहीं है, या तो फिर सुबह सुबह आओ भाई सात बजे, तब आप अच्छे से पूरा घूम पाओगे, वरना दोपहर को आओगे तो गर्मी में ही मर जाओगे भाई पहुंचने से पहले ही। तो हम तो उसी हिसाब से तीन बजे निकले थे, तब भी पाँच बजे तक अंदर नहीं पहुंच पाए टाइम पे, पंद्रह मिनट लेट हो गए सिर्फ। यहाँ कॉम्प्लेक्स में तो आप आराम से घूम सकते हो भाई पाँच बजे के बाद भी, क्योंकि सनसेट तो साढ़े छः तक होगा ना, तो आराम से सनसेट देख के जाना। वो देखो भाई अभी तो सूरज देवता बिल्कुल ऊपर ही हो रखे हैं। तो चलो ठीक है, छः साढ़े छः सात बजे तक यहीं रुकेंगे भाई, सनसेट देख के फिर जाएंगे। और आज आपको नाइट स्ट्रीट और नाइट मार्केट भी दिखानी है सियाम रीप की, जो पब स्ट्रीट वगैरह है, पार्टी शार्टी भी बहुत तगड़ी होती है वहाँ। यहाँ का ना भाई टू डे और थ्री डे का भी पास मिलता है, एक ही टिकट लो आप, दो तीन दिन एंट्री ले सकते हो, क्योंकि इतना बड़ा एरिया है, सिंगल डे में घूमना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो कई लोग जो है या रिसर्चर जो है वो दो दो तीन तीन दिन का भी पास खरीद के आते हैं करने के लिए। बट वैसे भाई अपना ऑनेस्ट ओपिनियन दूँ तो एक बार आ रहे हो ठीक है, क्योंकि वर्ल्ड का वर्ल्ड का लार्जेस्ट हिंदू टेम्पल है, नौ सौ साल पुराना टेम्पल है, तो विजिट कर लो। बट तीन हज़ार रुपये की टिकट मुझे वर्थ it नहीं लगी, इतनी महंगी टिकट देना भाई सही नहीं है। और दूसरी चीज़, अगर स्टिल यहाँ पे मंदिर एक्टिव होता, जैसे पशुपतिनाथ टेम्पल में आप जाके दर्शन कर सकते हो, पूजा कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे वो सब चीज़ नहीं है, यहाँ पे सिर्फ विजिट कर सकते हो आप, और उसके लिए तीन हज़ार रुपये खर्चना वर्थ it नहीं है कहीं ना कहीं। एक बार आ रहे हो तो ठीक है भाई, बार बार तो अब मतलब कौन ही तीन हज़ार रुपये खर्च के आएगा यहाँ। अभी तो टाइम लग रहा है भाई, काफ़ी ऊपर है सूरज देवता, और इनको टाइम बढ़ा देना चाहिए भाई अंदर टेम्पल एंट्री का भी ना, गर्मियों के टाइम पे स्पेशली, क्योंकि दोपहर को तो ऑब्वियसली कोई नहीं आएगा भाई, दो तीन बजे तो बैंड बज जाएगी गर्मी में, तो लोग आएंगे या तो सुबह आएंगे या शाम को आएंगे पाँच बजे के बाद, और पाँच बजे इन्होंने बंद कर रखा है टेम्पल का। तो यहीं कॉम्प्लेक्स में ये इतनी सारी दुकानें बनी हुई है खाने पीने की, तो हम पी रहे हैं भाई नारियल पानी यहाँ ठंडा ठंडा, और एक गाने से भी चल रहे हैं। ये है भाई दुकान, यहाँ पीते हैं एरे कोकोनट। खा चला दो बस जल्दी से, अब तो बहुत पसीने हो गए। फैन लाओ भाई फैन आने दो। नारियल तो भाई मस्त मीठा मीठा सा है। हाँ हाँ हाँ, पंखा चला, अब सुकून मिला। लो भाई सनसेट भी कुछ खास देखने को मिला नहीं क्योंकि बादल थे, बादल के पीछे ही सूरज देवता छुप गए हैं और अभी भी रोशनी पूरी हो रही है भाई यहाँ पे। चलो भाई चलते हैं फटाफट से, खाया भी नहीं हुआ कुछ, खाना वाना खाते हैं जाके, उसके बाद थोड़ी एनर्जी आएगी फिर घूमेंगे बचा हुआ पार्ट। बाकी भाई ये भी भगाने लग रहे हैं, गार्ड आ गए हैं कि जाओ टाइम हो गया है। मैंने कहा जा रहे हैं जी जा रहे हैं। अब इस बार हम जाएंगे भाई इस वाले ब्रिज से, जो ये था ना फ्लोटिंग वाला। देखे तो सही जरा फ्लोटिंग वाला झूलता है या स्टेबल है। ओ भाई साहब ये तो बड़ा सॉफ्ट सॉफ्ट है, ये देखो <laughs> मस्त हिल रहा है, प्लास्टिक का है, सॉफ्ट प्लास्टिक, मजेदार एकदम। लो जी लो पहुंच गए अपनी गड्डी के पास। और भाई साहब कितनी मस्त बात है ना, इंडिया से इंडियन गाड़ी को चला के हम कंबोडिया में अंकुरवाट टेम्पल में आ गए, जो कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट हिंदू टेम्पल है। ये खड़ी है अपनी गड्डी और वो सामने टेम्पल है भाई वहीं पे, तो देख रहे हो भाई मस्त आ गए यहाँ तक। तो लो भाई पहुंच चुके हैं यहाँ के हम सेंटर मार्केट में। ये आपको साइड में दिख रही है पब स्ट्रीट, ये यहाँ की मेन पार्टी स्ट्रीट है। अभी यहाँ जाएंगे और यहीं पे आसपास सारे इंडियन रेस्टोरेंट्स वगैरह भी है भाई, तो घूमेंगे फिरेंगे यहीं दो तीन घंटे अपना मस्त मज़ा। ये सामने दिख रहा है आपको करी किंग, यहाँ जा रही है फिलहाल तो खाना खाने के लिए, उसके बाद घूमेंगे। वैसे तो इस एरिया में पार्किंग स्पॉट मिलते नहीं है, बट भाई मिल गए। ये अंकल जी बस अपना स्कूटर हटा लेंगे, फिर हम अपनी गाड़ी ऐसे खड़ी कर देंगे यहाँ पे। देख रहे हो भाई नसीब वालों को मिलती है पार्किंग यहाँ पे, हम कितने बड़े नसीब वाले हैं, वरना लोग भटकते रह जाते हैं यहाँ, पार्किंग के लिए मिलती नहीं है उन्हें। कंबोडिया में भी खेली जाती है होली, वही जो त्योहार है ना थाईलैंड का, ये देखो पिचकारियाँ मिल रही हैं। पर हम तो थाईलैंड में ही मनाएंगे पंद्रह या चौदह और पंद्रह अप्रैल को। ये देखो भाई मस्त है स्ट्रीट ना, शॉपिंग वॉपिंग मतलब ए टू जेड हर चीज़ मिल जाएगी। मसाज पार्लर हो, रेस्टोरेंट हो, होटल हो, मनी एक्सचेंज हो, शॉपिंग के लिए हो, टुक टुक लेना हो, स्कूटर रेंट लेना हो, सब मिलेगा भाई यहाँ पे एकदम बढ़िया से। लेकिन हम तो आए हैं जी डिनर करने के लिए, डिनर लंच जो मर्जी कह लो भाई, अभी खा रहे हैं क्योंकि Curry King Indian restaurant, let's go. अंदर बैठेंगे भाई एसी में, बाहर तो बहुत गर्मी है। हाँ हाँ हाँ। तो आज लिया हमने जी भिंडी मसाला, साथ में पनीर टिक्का मसाला, चावल और तवा रोटी लिया भाई, क्योंकि नान खा खा के अब बहुत दिन हो गए, थोड़े दिन तवा रोटी खाते हैं ताकि हेल्थ भी सही रहे। सैलेड भेज देना बस। ये ओन आप ओनर आप ही हो ना? ये ओनर है, क्या नाम है आपका?
रंजीत नायर, केरला से।
कहाँ से हो आप? केरला से हो आप, चलो बढ़िया, खाना बढ़िया है लेकिन एकदम। हाँ thank you. Actual में खाना टेस्टी है भाई यहाँ पे, जितने इंडियन रेस्टोरेंट्स हैं ना उनमें से तो आप बिल्कुल आ सकते हो। हालांकि थाईलैंड से थोड़ा सा एक्सपेंसिव है कंबोडिया खाने के मामले में, स्पेशली इंडियन खाना, बट टेस्ट की दिक्कत नहीं हुई। अराउंड भाई सेवनटीन डॉलर का बिल आया, मोटा मोटा चौदह पंद्रह सौ रुपये के आसपास। एंड जस्ट साइड में ही भाई एक दुकान है सोविनियर की, तो अपना फ्रिज मैग्नेट्स ले लेते हैं यहाँ से। यही लगे हुए हैं, ये तो फ्लैग है भाई, अरे इनके पास हर देश का फ्लैग है देखना, वो वो अफगानिस्तान से लेके जेड तक। और एक डॉलर का एक है, और अगर छः लोगे तो पाँच डॉलर के। बस मेरा मन तो है भाई सब देशों के एक एक रखने का, बट बहुत महंगे बन जाएंगे। ऑलमोस्ट कितने हैं, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह एक लाइन में है, तो इनके ऑलमोस्ट सारी ही है भाई। क्या कहते हो, ले लीजिए?
चलो।
डिस्काउंट पूछूँ कितना, मतलब एक डॉलर मतलब अस्सी रुपये का एक दे रहे हैं भाई, काफ़ी महंगा है यार ये तो अस्सी रुपये के हिसाब से तो। हालांकि क्वालिटी ठीक ही है, क्वालिटी तो डेढ़ सौ के आसपास है इनके पास फ्लैग्स, डेढ़ सौ मतलब डेढ़ सौ डॉलर भाई, बारह हज़ार रुपये के फ्लैग्स, रहने दो, ज़्यादा महंगे हो जाएंगे। Fridge magnet, where are the fridge magnet? ये लग रहे हैं भाई फ्रिज मैग्नेट्स। ओ यहाँ थोड़े से यूनिक है ये देखो, इस टाइप वाले नहीं देखे मैंने कहीं पे भी ना। तो अंकोर वाट का ही लेते हैं एक तो भाई, क्योंकि ऑब्वियसली यहाँ का फेमस है तो अंकोर वाट तो लेना बनता है। और एक लेंगे कंबोडिया का, ये अप्सरा सोहन अप्सरा <laughs> हाँ ये ले लेते हैं एक, निकाल लो एक, एक तो ये हो।
अप्सरा तो कुछ वो आती थी पेंसिल।
How much for this? Four dollar, चार डॉलर, तीन सौ बीस रुपये का, ठीक ही है। एक तो ये पकड़ो भाई, और एक कंबोडिया का लेंगे, ये अच्छा लग रहा है, हाथी है ना, रबड़ वाले है भाई, ये अच्छे लग रहे हैं, मतलब कलरफुल से है ना, प्रिंटेड थोड़े। ये भी अच्छा लग रहा है, ये भी अच्छा लग रहा है वैसे तो। और एक भाई वैसे सोविनियर ले लेते हैं अपना शेल्फ वेल्फ पे रखने के लिए। तो ये सारे अंकोर वाट के बने हुए हैं, बड़े भी है छोटा भी है। और कुछ देखते हैं, गोल्डन, ये रियल लग रहा है ना, ब्लैक ब्लैक गोल्डन थोड़ी है रियल में,
पर बढ़िया, इसमें तो ये बढ़िया लग रहा है।
हाँ, वो अलग बात है, पर ये साइज़ सही है। और कुछ देखते हैं अगर कुछ समझ आएगा। अरे भाई साहब ये देखना, ये भी सारे मैग्नेट्स ही मैग्नेट्स है, ओए होए बहुत मैग्नेट्स है भाई इनके पास तो, गजब। तो भाई ये दे रहे हैं फाइव डॉलर का एक, ये ले लेते हैं, लो भाई। अच्छा नहीं, फिफ्टीन का, ten ten dollar, fifteen dollar है भाई, चलो ले ही लेते हैं, अब लेना तो है ही। वो भाई साहब ये देखना कैसे छोटे छोटे बना रखे हैं मेटल के भाई साहब, पर इनका काम क्या आएगा, कुछ भी काम। अच्छा स्टैम्प मिल रहा है, पोस्ट स्टैम्प। जब मैंने कलेक्शन शुरू किया था ना सोविनियर्स का, तो मैंने सोचा था पोस्ट कार्ड और अपना मैग्नेट लिया करूँगा। उस टाइम पे दिमाग में नहीं आया कि स्टैम्प भी लेने चाहिए, तो अब दिमाग में आ रहा है, बट अब फ़ायदा नहीं भाई स्टैम्प लेके, क्योंकि एक ही कंट्री का होगा तो क्या फ़ायदा, बाकी होगा तो ले ही नहीं पाएगा कभी। तो छोड़ो, अब मैग्नेट और यही ले लेते हैं बस। भाई साहब करेंसी नोट्स भी मिल रहे हैं इनके यहाँ पे तो सारे के सारे। अभी असली है नकली है पता नहीं, लग तो असली रहे हैं वैसे। एक्सक्यूज मी वन this, ये भी ले ही लेते हैं, एक काम करते हैं। गड्डियाँ भी मिल रही है भाई, ओए होए होए। These are real और फेक वन? रियल रियल है भाई ये सारे नोट्स। ओए होए, सौ का, पाँच सौ का, हज़ार का, दो हज़ार का, इससे बड़ा नोट। हाँ एक ये निकलवा लो, ना ना वो क्या करना, ये निकलवा लो एक, this one.
ओ वो
दो हज़ार से बड़ा नोट फिर इनके पास है भाई, ये रहा, कितने का, पंद्रह हज़ार का भी नोट है भाई ये रहा। ओ हो हो, बीस हज़ार का भी है, पचास हज़ार का भी है, ये रहा पचास हज़ार, तीस हज़ार, क्रेजी।
पचास का।
शायद वो एक लाख का है।
एक लाख का? हाँ वो रहा भाई ग्रीन वाला एक लाख का है। अपने पास नोट कौन कौन से पड़े हैं देखो ना, जो जो नोट है वो अलग कर दो एक बार। पहले इनको डॉलर दे दो फिर हिसाब करेंगे अपना। हमारे पास जो है वो तो मैं अलग कर लूँगा, जो नहीं होंगे वो इनसे ले लेंगे फिर। चलो जी, करेंसी नोट्स वगैरह का भी हिसाब किताब करके रख लिए सारे नोट यहाँ के, सौ, पाँच सौ, एक हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार और एक लाख का नोट भी लिया है। दिखाओ पर्स दिखाओ, इनको सारे नोट दिखा देते हैं ना कंबोडिया के। ये क्या है? अच्छा सोविनियर। ये गाड़ी में ना रखी आना अभी हाथों हाथ, और स्टैंड ले आना इसका। तो भाई ये देखो इस तरह के नोट है, सौ का, पाँच सौ का, हज़ार का। ये है भाई एक लाख का नोट, मतलब यहाँ के एक लाख है। करेंसी वैसे कन्वर्ट करोगे तो भाई इसको चार हज़ार से डिवाइड कर दो तो आपको डॉलर मिल जाएंगे। तो एक लाख डिवाइडेड बाय चार हज़ार, ये हो गए भाई ट्वेंटी फाइव डॉलर इंडिया के हो गए दो हज़ार दो सौ पच्चीस नहीं दो हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये वो एक लाख का नोट बताओ। तो मैं सोच रहा हूँ इतना महंगा नोट तो रख के क्या ही करूँगा भाई, एक लाख वाला खर्च देंगे, उससे छोटे नोट सारे रख लेंगे। चलो जी चलो, अब चलते हैं हम पब स्ट्रीट। देख रहे हो अंकोर पब स्ट्रीट, मतलब ये यहाँ की नाइट लाइफ है एक तरह से। काफ़ी सारे क्लब्स पब्स मिलेंगे, यहाँ Music चल रहा है और काफ़ी सारे कैफ़ेज़ वगैरह भी है। ओ भाई साहब फिश स्पा चल रहा है, मुझे बहुत डर लगता है फिश स्पा से, एक दो केसेस ऐसे ऐसे सुने हैं इन्फेक्शन के, तो मैंने कहा लेना ही नहीं कभी। तो एक तो ये क्लब है भाई, यहाँ भी गाने वाने बहुत चलते हैं, अपना नाच गाना चलता है सैटरडे संडेज को। बाकी सजावट वगैरह देखो, ऊपर पूरे भाई लाइट वाले जो है वो क्यूब्स लगा रखे हैं। बहुत सारे पब्स हैं यहाँ पे। ये लेफ्ट में क्या है, ये तो रेस्टोरेंट है। इधर देखोगे पेपर टाइगर, एक ये भाई क्लब है पूरा। और पंखा देखना रूफ पे कितना बड़ा लगा रखा है इन्होंने, हो तेरी
ये घर उड़ता है, आपको पता?
उड़ता है ये घर। <laughs> हाँ thank you.
Buy one give one free.
Vintage बना रखा है। Buy one get one free चल रहा है, बट ऑब्वियसली हम तो भाई पीते ही नहीं है, तो हमारे लिए कोई है ही नहीं फ़ायदा। वैसे पीने वाले आपको यहाँ बहुत दिख जाएंगे लोग, बियर वियर पीने, मतलब ये लोग तो भाई यूरोपियन तो दिन में ही स्टार्ट हो जाते हैं दोपहर के टाइम पे, और फिर रात को ही उठते हैं सीधा। Thank you.
ये तो आते ही पीने के लिए।
वही तो लाइटें वाइटें मस्त जाए, मतलब सजावट अच्छी कर रखी है। इधर ही देखो ये रहा मसाज पार्लर, काफ़ी सारे मसाज सेंटर हैं यहाँ पे। अभी तो फिलहाल इतना हैपनिंग सा लग नहीं रहा क्योंकि आज ट्यूसडे है, ज़्यादातर फ्राइडे सैटरडे और संडे को नाच गाना चलता है यहाँ पे तगड़े वाला।
ये भी मंगलवार मानते हैं क्या?
क्या मानते हैं मतलब नाच गाने वो क्या है मंगलवार।
मंगलवार।
हालांकि आज से नवरात्रे शुरू हो गए हैं, तो कितनी सही बात है भाई, नवरात्र पहले नवरात्रे वाले दिन ही हम टेम्पल होके आए आज, तो बढ़िया भाई, ऐसी ट्रिप अपनी अच्छी चलती रहे आगे। और पब स्ट्रीट ऑलमोस्ट भाई ख़त्म हो गई है, ज़्यादा लंबी नहीं थी पब स्ट्रीट, यहाँ पे एंड है। लेकिन इसके अलावा अब एक और मार्केट शुरू हो गई है, ये वाली। हम यहाँ आए थे कल भाई अपनी गाड़ी लेके। जिनको खाने का शौक है ना उनके लिए तो भाई जन्नत है ये दोनों स्ट्रीट, मतलब हर तरह का खाना मिल जाएगा। इधर देखो आइसक्रीम्स वगैरह, मसाज पार्लर यहाँ भी, और ऊपर यहाँ भी देखो है तो लाइटें ही, बट अलग अलग कलर अलग अलग शेप्स वगैरह का यूज़ करा गया है। तो ये स्ट्रीट अलग है, पब स्ट्रीट नहीं है बट उससे कनेक्टेड है। इसका कुछ नाम था मैं भूल, अरे भाई चांद देखना, ओए क्या लग रहा है भाई, रूफ टॉप में लगा रखा है ये सब कुछ, सही है।
चले चांद पे,
<laughs> चलो चांद पे चलोगे scorpio-n को लेके?
चांद। हाँ वैसे भी लोग बोल रहे हैं चलो।
<laughs> चांद पे चलो, हाँ सही बात है भाई। लोगों के कमेंट आते हैं अब तो ये अनमोल भाई जो है वो सीधा चांद पे ही ले जाएंगे स्कॉर्पियो को। तो पहले अपनी पृथ्वी कवर कर लेते हैं भाई, उसके बाद देखेंगे चांद का क्या रूट बनता है, कहाँ कहाँ से शिपिंग करनी पड़ेगी उस हिसाब से पूरा। ये देखो भाई, ये नाम है स्ट्रीट का, वैतनाक ओल्ड चीयर स्ट्रीट। ये भी काफ़ी लंबी स्ट्रीट है, वो एंड तक चलो एक बार पूरा यहाँ से लेके एंड तक घूमे आते हैं। एंड इसी मार्केट के जस्ट बाहर ये शॉपिंग सेंटर है, ये देखो काफ़ी सारे। तो ये तो भाई मैंने आपको दो मार्केट दिखा दी, अब जा रहे हैं हम तीसरी मार्केट में जो कि क्या है नाइट मार्केट यहाँ की। भाई साहब यहाँ आइसक्रीम मिल रही है रियल फ्रूट्स की, हाथों हाथ बनाएंगे। One mango and one coconut, two cups, yes. देखते हैं भाई कैसा है, क्योंकि रियल फ्रूट्स का जो है वो सिरप टाइप का कुछ डालेंगे शायद से, कंफर्म नहीं हूँ मैं, देखते हैं। बाकी ये बोर्ड है भाई इस तरह से टेस्टी आइसक्रीम रोल्स, तो ये इंडिया में ही मिलती है बहुत जगह। यहाँ तो वैसे इतनी गर्मी है भाई, ज़रूर खाना चाहिए। भाई सब जनरेटर चला दिया भैया ने रेडी पे पूरा लाइट शाइट, क्या बात है सोना। तो जी मैंगो तो आ गई है, हालांकि ये मैंने अपने लिए नहीं सोहन के लिए लिया, मैं तो कोकोनट खाऊंगा, बस टेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि रियल मैंगो की है भाई ये। ओए होए होए भाई सही बता रहा हूँ, अपनी लाइफ की one of the best ice cream खा रहा हूँ ये, क्योंकि इसमें दूध और आम ही है सिर्फ, कोई फ्लेवर व्लेवर नहीं है। मजा आ गया भाई, जिंदगी के स्वाद आ गए। कोकोनट भी तगड़ा ही होगा। ये भाई पता नहीं क्या चीज़ है, गली गली में घूमते रहते हैं ये इस तरह से म्यूजिक बजाते हुए ना, शायद से कोई ट्रेडिशन होगा यहाँ का। हो गया भाई, thank you, पैसे दे दो भाई। चले कोकोनट वाली भी आ गई है मस्त। तो ये है भाई river side night market, just pub street खत्म होते ही उसके सामने आपको दिख जाएगी। चलो यहाँ भी देख लेते हैं भाई क्या क्या है, क्या पता रिवर साइड हो, कुछ अच्छा सा बैठने की जगह हो जहाँ ठंडी ठंडी हवा चल रही हो। फ्रूट्स तो मतलब भर भर के है यहाँ पे भाई, फ्रूट्स की कमी नहीं होएगी यहाँ पे। एंड इस तरह की एंट्री है भाई साहब, ये ऐसा लग रहा है कोई रेस्टोरेंट या रिजॉर्ट में जा रहे हो, है ना। लाइटें शाइटें मस्त एकदम। और ये रिवर है <laughs> पानी सूखा पड़ा भाई रिवर का, इतनी गर्मी हो रही है। देखो यहाँ बैठने के लिए बेंच वेंच बना रखे हैं, बट रिवर ही सूख गई है बेचारी, तो क्या अब रिवर साइड के मज़े लोगे। यहाँ भी भाई बस वही है, दुकानें हैं शॉपिंग वगैरह करने के लिए, अपना शॉपिंग करो। और इधर की साइड में रिवर है जो कि सूख चुकी है, आपको बताया मैंने, तो कुछ खास नहीं है, बस ऐसी एक गेड़ी लगा लेते हैं भाई एंड तक। यहाँ पे ना काफ़ी फॉरेनर्स काम करने के लिए रुके हुए हैं भाई, मतलब है ना, नो thank you. अभी हम एक कल कैफ़े में गए थे, वहाँ पे भी भाई ऑस्ट्रेलिया की दो लड़कियाँ काम कर रही थी। तो काफ़ी फॉरेनर्स यहाँ पे आते हैं क्योंकि वीज़ा ईजी है ना, और अपना छः छः महीने आठ आठ महीने रुक के जाते हैं और कुछ काम भी कर लेते हैं छोटा मोटा अर्न करने के लिए।